नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित Chaudhary Success Plus Academy platform पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चोल वंश के सबसे शक्तिशाली शासक सम्राट Rajaraja की जीवनी और उनके इतिहास के बारे में। चोल वंश या chola dynasty, जिसको भारतीय इतिहास की सबसे लंबे समय तक रूल करने वाली डायनेस्टी माना जाता है, इसका इतिहास मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, लेकिन आज हम इनके सम्राट Rajaraja की जीवनी पे डिस्कशन करेंगे। भारत के इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये महत्वपूर्ण है ही, साथ ही ये आजकल करंट अफेयर्स में भी महत्वपूर्ण है और चर्चा में रहता है, क्योंकि chola dynasty के इतिहास को ध्यान में रखते हुए एक मूवी रिलीज हुई थी जिसके दो पार्ट आए, ps1 और ps2, आपने शायद देखी होगी। और इसमें जो Rajaraja हैं वही मेनली इसके अंदर मेन कैरेक्टर हैं, क्योंकि उनका राज्याभिषेक कैसे हुआ, वो सत्ता में कैसे आए, पारिवारिक पॉलिटिक्स कैसे हुई, आसपास के जो किंगडम थे उनके साथ किस तरीके के कॉन्फ्लिक्ट चलते थे, वो सारी चीज़ों को इस मूवी में बताया गया है। हालांकि मूवी है तो मूवी में कुछ फ्रिक्शनल चीज़ें भी डाली गई हैं, फ्रिक्शनल कैरेक्टर्स भी डाले गए हैं, तो आप मूवी को पूरी तरह से ऐतिहासिक तथ्यों के आधार पर सही ना माने। हम ऐतिहासिक तथ्यों को अलग से देखेंगे और पढ़ेंगे कि Rajaraja किस तरीके के राजा थे, उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा, उनकी पर्सनल लाइफ क्या थी और उनका क्या रोल रहा दक्षिण भारत के इतिहास में और भारत के इतिहास में। चलिए देखते हैं। साथ ही chola dynasty के ऊपर मैंने जब वीडियो बनाया था और जब ये बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था, जब ps1 movie आई थी, तो कुछ लोगों ने ये कह दिया था कि चोल वंश जो है वो हिंदू नहीं थे, कुछ लोगों ने कहा कि वो हिंदू थे। तो इसके ऊपर मैंने जो है आपको डिटेल में बताया था कि वो हिंदू थे तो क्यों थे और क्यों उनके बारे में डिबेट चल रही थी, history, religion, आर्किटेक्चर सब कुछ बताया था मैंने chola dynasty के बारे में। अब हम बात करते हैं Rajaraja Chola के बारे में। Rajaraja Chola, जिनको Rajaraja फर्स्ट भी कहा जाता है, Rajaraja द ग्रेट भी कहा जाता है और Mummudi Chola भी कहा जाता है। मुम्मुडी का मतलब होता है the kingdom, the king of three kingdom. अब थ्री किंगडम कौन से? आपको संगम एज याद होगी, तो संगम एज के अंदर तीन प्रोमिनेंट किंगडम हुआ करते थे दक्षिण भारत में, जिसमें chola dynasty, पांड्या डायनेस्टी और चेरा डायनेस्टी रूल करती थी। इन तीनों क्षेत्रों को इन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया था Rajaraja ने, इसीलिए इनको किंग ऑफ थ्री किंगडम कहा जाता है। और उसके बाद जब इन्होंने किंगडम को अपने साम्राज्य का विस्तार किया तो ना केवल इस दक्षिण भारत के चेरा चोला पांड्या वाले क्षेत्र को अपने कंट्रोल में लिया, बल्कि Sri Lanka तक के क्षेत्र को अपने कंट्रोल में ले लिया था, इवन Kalinga तक के क्षेत्र को अपने कंट्रोल में ले लिया था। तो बहुत बड़ा इनका साम्राज्य था। दक्षिण भारत का इनको मास्टर कहा जाता था, master of the South India कहा जाता था। और इनका इन्फ्लुएंस आपको ईस्ट में इंडोनेशिया वगैरह तक दिखता था, चाइना तक इन्होंने अपने ट्रेड्स को स्टैब्लिश कर रखा था, यहाँ पे Kalinga तक इनका प्रभाव हुआ करता था। तो बड़े पावरफुल किंग माने जाते थे ये, एक बहुत बड़े एम्परर के तौर पे इनकी पहचान की जाती है भारत के इतिहास में, तो इसलिए इनको पढ़ेंगे हम डिटेल में। और ना केवल एक ताकतवर सम्राट के तौर पे, जिनका साम्राज्य जो है वो 985 से 1014 के बीच में रहा, इसके अतिरिक्त ये आर्ट, religion और एजुकेशन और इन चीज़ों को भी बहुत पैट्रोनेज देते थे। साथ ही एक पॉलिटिकल जीनियस के तौर पे भी इनकी पहचान की जाती है। इन्होंने कई सारे किंगडम्स को जीता, South India को इन्होंने यूनिफाइड किया, मतलब सारे छोटे मोटे किंगडम्स को जीत के। उसके अलावा Sri Lanka तक को इन्होंने अपने कंट्रोल में लिया और chola dynasty कई लंबे समय तक Sri Lanka को अपने कंट्रोल में रखती है। आगे इनके जो बेटे हैं rajendra chola, वो भी Sri Lanka के अभियान करते हैं और Sri Lanka को अपने कंट्रोल में लेते हैं। Kalinga को इन्होंने अपने कंट्रोल में लिया। तो काफ़ी बड़ा साम्राज्य था Rajaraja chola का। तो इनको इतिहास में पढ़ना चाहिए, ढंग से पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए कि Rajaraja chola किस तरीके के रूलर थे और कौन से क्षेत्र पे इन्होंने रूल किया। इन्होंने कई सारी लड़ाइयाँ लड़ी चालुक्यों के साथ, नॉर्थ में पांड्यों के साथ, साउथ में इन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी। चेरा जो इनके ऐतिहासिक राइवलरी रहे थे उनको इन्होंने सब्जुगेट किया, उनको इन्होंने हराया। तो पांड्यों को भी हराया, चालुक्यों को भी हराया, चेराओं को भी हराया, राष्ट्रकूटों के साथ भी लड़ाई लड़ी, उनको भी हराया और काफी बड़ा साम्राज्य इन्होंने इस्टेब्लिश किया। इसीलिए इनको the master of South India कहा जाता है। अब उन लड़ाइयों की बात करेंगे, कौन-कौन सी लड़ाइयों में किस तरह से हराया है उनकी तो चर्चा होगी ही। अब तो एक ओवरव्यू देख रहे हैं हम। इन्होंने अपने देश को, अपने जो साम्राज्य है उसको छोटे-छोटे डिस्ट्रिक्ट्स में बांटा, उनको उनका जो रिवेन्यू सिस्टम था उसको स्टैंडर्डाइज किया, उसके बाद लैंड सर्वे करवाए। उसके अलावा इन्होंने एक प्रॉपर तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम जो है उसको मेंटेन किया, जिसकी वजह से इनका जो साम्राज्य है वो बेहतर ढंग से चल पाया और इन्होंने उस चीज़ को मेंटेन भी किया। इनसे पहले के जो राजा थे वो कई सारी अलग-अलग परिस्थितियों में उलझे हुए थे और इतना बेहतरीन ढंग से वो साम्राज्य नहीं चला पाए और इतना बेहतरीन ढंग से वो मेंटेन नहीं कर पाए एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम को जितना इन्होंने किया और उसके बाद rajendra chola जी ने किया। तो इस तरह से चीजें चली हैं। इन्होंने जो काम किया, इनका जो आर्किटेक्चरल वर्क है वो बहुत कमाल का रहा। राज राजेश्वर मंदिर जो है, जिसको बृहदेश्वर मंदिर भी कहा जाता है, जो कि तंजोर में है, जो कि एक यूनेस्को हेरिटेज साइट है और द्रविडियन आर्किटेक्चर का एक बहुत कमाल का नमूना है, ये इन्होंने बनवाया था। और ये आप जाके देखेंगे तो बहुत ही कमाल की भव्य सुंदरता वाला मंदिर है, दक्षिण भारत में आपको जाके ये मिल जाएगा। उसके अलावा आगे चल के इनके बेटे जो थे rajendra chola, उन्होंने इनको जो है सक्सीड किया, वो इनकी जगह बैठे राजगद्दी पे जब इनकी डेथ हो गई और उन्होंने भी अपने पिता के फुटप्रिंट को फॉलो किया और chola kingdom की ग्लोरी को आगे बढ़ाया। वो उनकी भी बायोग्राफी हम जल्दी ही कवर करेंगे। अब इनकी अर्ली लाइफ की बात करेंगे और फिर इनके थ्रोन पे बैठने की वो जो कहानी है इस ps1 और ps2 movie में, उस मूवी उसकी रियल history हम जानेंगे। तो Rajaraja chola जो है उनके पिता का नाम था प्रातका चो, प्रातका सेकंड चोला, इनको सुंदरा चोला भी कहा जाता है। तो प्रातका सेकंड थे ये और इनके ग्रैंडफादर जो थे उनका प्रातका फर्स्ट नाम था, ग्रेट ग्रैंडफादर सॉरी, मतलब दादा के पिता, और उनके जो पोते थे उनका नाम प्रातका सेकंड हो गया। उसके बाद इनकी मदर का नाम था वनावन महादेवी और जो कॉपर प्लेट मिली तिरुवन, तिरुवलन गाड़ू में, जिसको कॉपर प्लेट्स इंस्क्रिप्शन होते हैं ना, जो ताम्र अभिलेख, उन ताम्र अभिलेखों में ये मेंशन है कि इनका बचपन का नाम था अरुल मौली। अरुल मौली या कई जगह अरुल मौलजी ही भी लिखा जाता है, अरुल मौलजी वर्मन इनका नाम था, जिसका मतलब होता है ब्लेस्ड टंग। ठीक है, 947 के ईयर में इनका जन्म होता है, सन 947। इनका एक बड़ा भाई था जिनका नाम था आदित्य सेकंड। आदित्य सेकंड की अर्ली टाइम में ही डेथ हो जाती है युद्ध में, तो वो राजा नहीं बन पाते हैं, तो ये बनते हैं, कैसे बनते हैं। इनकी एक बहन थी जिनका नाम था कुंडावाई। कुंडावाई जो है वो इनकी बहन भी थी और इनकी एक तरह से एडवाइजर भी थी। उन्होंने इनके साम्राज्य को चलाने में काफी मदद करी थी इनकी, और एडमिनिस्ट्रेशन में भी उन्होंने हेल्प करी थी। अब बात करते हैं उस कहानी की जिसमें चोला जो है, ये Rajaraja Chola जो है वो राजा बनते हैं। इस कहानी को मूवी में अलग तरीके से बताया गया है और उसमें कई सारे कैरेक्टर्स बताए गए हैं, कई फ्रिक्शनल कैरेक्टर्स भी बताए गए हैं ponniyin selvan में, जिसमें आपको जो एफ लिखा हुआ है वो सब फ्रिक्शनल कैरेक्टर हैं और इनका ज़्यादा इतिहास में मेंशन नहीं मिलता है और इनको बहुत सारी चीज़ों में बताया गया है। अब क्या चीज़ें हुई वो हम थोड़ा सा ढंग से समझ लेते हैं, स्टोरी को एकदम ईजी वे में समझ लेते हैं। तो प्रातका फर्स्ट जो थे वो जो है राजा राज के ग्रेट ग्रैंडफादर थे, मतलब दादा के पिता थे। अब इनके तीन बेटे हुआ करते थे, एक का नाम था राजादित्य, एक का नाम था गंधरादित्य और एक का नाम था अर्जनया। ठीक है, तो अब राजादित्य जो कि सबसे बड़े बेटे थे उनकी तो पहले ही डेथ हो चुकी थी। अब राजा बनते हैं सबसे पहले तो प्राकृत वन के बाद, प्रातका फर्स्ट के बाद गंधर्वादित्य राजा बनते हैं। गंधर्वादित्य जो है उनकी जब डेथ होती है तो उनका बेटा उत्तम चोला जो है वो शासक नहीं बन पाता क्योंकि वो छोटा होता है, माइनर होता है। इसीलिए प्रातका फर्स्ट के छोटे बेटे जो हैं अरिंजया, ये राजा बन जाते हैं। गंधर्वादित्य की डेथ के बाद उनके छोटे भाई अरिंजया जो हैं वो शासक बन जाते हैं। अब जो है आगे चल के बड़े होने के बाद उत्तम चोला को शासक बना दिया जाता है, लेकिन उत्तम चोला की भी डेथ हो जाती है और उसके बाद नंबर आता है शुध्रा चोला या प्रातका चोला सेकंड का, जो कि पिता होते हैं इसके, राजा राज के पिता होते हैं। प्रातका चोला जो है वो राजा बनते हैं। उसके बाद आदित्य चोला का नंबर आता है, लेकिन आदित्य चोला भी हैं, उनकी भी डेथ हो जाती है और उसके बाद राजा राज राजा बनते हैं। इस दौरान कई सारी फैमिली पॉलिटिक्स भी होती है। उस फैमिली पॉलिटिक्स को जो है कि कौन शासक बनेगा, क्योंकि एक वॉर ऑफ सक्सेशन चलता है ना किसी भी डायनेस्टी में, जब पिता की डेथ हो जाती है तो उनके बेटों के बीच में या उनके भाइयों के बीच में ये रहता है कि कौन शासक बने, उसको लेकर जो है वो पॉलिटिक्स चलती है। उसके ऊपर ponniyin selvan मूवी जो है दोनों मेनली उस पर बनी हुई है।
तो ये चीज़ मैं आपको वैसे बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी देख लीजिए आप चीज़ें क्या होती है। सबसे पहले प्रातका फर्स्ट राजा बनते हैं, उसके बाद गंधार द्वितीय राजा बनते हैं उनकी डेथ के बाद। गंधार द्वितीय की डेथ के बाद उनका बेटा उत्तम छोटा होता है, इसलिए वो इस तख्त पर बैठ नहीं पाता, इसलिए उनके छोटे भाई गंधार द्वितीय के छोटे भाई जो होते हैं अरिंजाया, जो कि प्रातका फर्स्ट के सबसे छोटे बेटे हैं, वो शासक बनते हैं। और उनकी डेथ के बाद जो है, जो प्रातका सेकंड जो हैं, जो कि राजा राज के बेटे हैं, राजा राज के पिता हैं, वो शासक बनते हैं। और राजा राज की प्रातका सेकंड की डेथ के बाद ये माना जाता है कि उत्तम को शासक बनाने के लिए मुहिम चलाई थी। देखिए उत्तम पहले शासक नहीं बने थे यहाँ पे, देखिए उत्तम बाद में बने थे, अभी भी उत्तम छोटे थे, प्रातका से भी छोटे थे। तो प्रा, प्रातका की डेथ के बाद राजा आदित्य चोला या राजा राज को बनना था, लेकिन ऐसा मेंशन है कुछ अभिलेखों में कि राजा राज ने ये कहा कि देखिए शासन तो इनका ही होना चाहिए था उत्तम चोला का, तो इनको शासक बना दो और हम रहने देंगे। लेकिन बाद में उत्तम चोला की भी डेथ हो गई, तो राजा राज फर्स्ट जो है वो शासक बन जाते हैं। जून जुलाई उन्नीस नौ सौ पिचासी के आसपास ये शासक बनते हैं। जब ये शासक बनते हैं उस समय तक इनका नाम क्या होता है, अरुमोली वर्मन। अरुमोली वर्मन जब शासक बनते हैं तो अपना टाइटल लेते हैं और राजा राज का टाइटल लेते हैं। राजा राज का मतलब क्या होता है, राजाओं के राजा, द किंग अमंग किंग. तो ऐसे होता है ना जैसे महाराजा अधिराज, राजा अधिराज, उस तरीके से ये राजा राज जो है ये उपाधि थी। नाम क्या था, अरुमोली वर्मन, ध्यान रखिएगा। लेकिन याद किस नाम से रखा जाता है, राजा राज से ही रखा जाता है। अब बात आती है इनके मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट की, क्योंकि जब ये शासक बने थे तब इनके पास छोटा सा साम्राज्य था। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब चोला डायनेस्टी पहले यहाँ पे देखिए एक संगम एज में चोला डायनेस्टी थी और उसके बाद जब डायनेस्टीज थी वो सिस्टम बदल चुका था। ये अब आप जान सकते हैं कि मेडाइवल पीरियड आ चुका था ऑलमोस्ट। तो चोला डायनेस्टी यहाँ पे रूल कर रही थी। तो चोला डायनेस्टी छोटे किंगडम पे रूल करती थी। यहाँ पे दक्षिण में इनके पांड्या थे, इधर चेरा थे, इधर टकाल थे, इधर राष्ट्रकूट था, इधर चालुक्यस थे, इधर Sri Lanka में लंबा करना चल रहा था। ये सब चीजें जो है यहाँ पे चल रही थी। और जो चोला डायनेस्टी थी वो मेनली तंजावर तिरुचिरापल्ली वाले रीजन के अंदर ही सेंट्रलाइज थी, यहीं पे था। लेकिन बाद में ये चोला डायनेस्टी जो है वो एक्सपेंड करती है राजा राज के समय पे। और उस समय जब राजा राज शासक बनते हैं उस समय राष्ट्रकूट इन्वेजन हुए थे, काफी सारे राष्ट्रकूटों ने कई बार हमले किए थे इन चोला डायनेस्टी के ऊपर, chola kingdom के ऊपर। तो उन इन्वेजन से अभी रिकवर ही हो रही थी। तो राजा राज जब शासक बनते हैं तो उसके बाद उन्होंने सबसे पहले अपने एडमिनिस्ट्रेशन को सही किया, उसको एफिशिएंट बनाया और उसके बाद उन्होंने अपनी आर्मी को एक तरह से कंसोलिडेट करना शुरू किया और अपनी नेवी को भी स्ट्रॉन्ग करना शुरू कर दिया। चोला डायनेस्टी की जो किंगडम की जो नेवी थी उस समय की सबसे ताकतवर नेवी मानी जाती थी भारत की, ठीक है। तो इतनी ताकतवर नेवी थी इनकी, मुगलों की भी नेवी उतनी ताकतवर नहीं थी आगे चल के जितनी चोलों की उस समय पे थी। तो उसके बाद जब चोला किंगडम और चोला एम्पायर जब एक्सपेंड करने लगता है तो राजा राम के समय तक यहाँ तक चला जाता है चोला किंगडम। ये देखिए कितना बड़ा साम्राज्य इन्होंने विस्तारित किया।
था कितना सा, इतना सा था इनके पास, फिर इसको विस्तार करके इतना बड़ा किया। तो कितने ताकतवर सम्राट रहे होंगे इनके मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट को आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले इन्होंने वेंगी वाला जो क्षेत्र था, वेंगी ये वाला जो क्षेत्र है, इसको अपने कंट्रोल में लिया, इसको सब्जुगेट किया और इनके जो सामंत थे, इनके जो राजा थे, उन्होंने इनके सामने हार मान ली और उन्होंने कहा कि हम आपके प्रोटेक्टरेट में रहने के लिए तैयार हैं, आपके अंडर रहने के लिए तैयार हैं। तो सबसे पहले वो आए, उनका जो इन्फ्लुएंस है वो Kalinga तक पहुंच गया, उड़ीसा तक पहुंच गया। उसके बाद इन्होंने ये सब चीज़ें जो हैं तंजावुर अभिलेख में मिलती हैं कि इनकी जो रेजिमेंट थी उसमें एलिफेंट्स के ट्रूप, कैलवरी के, इन्फेंट्री के, सारी चीज़ें जो हैं वो अलग अलग डिवाइडेड थी और सबके पास सब रेजिमेंट्स की अपनी अपनी ऑटोनॉमी थी, उनको तरीके से चीज़ें की जा सकती थी, उनके बेनिफिक्शंस मिलते थे, टेम्पल बनाना, ये सब चीज़ें करने के लिए वो, वो स्वायत्त थे। ऐसा नहीं कि राजा की मर्जी के बिना सेना कुछ भी नहीं कर सकती, सेना को अधिकार मिलते थे और जब आप किसी को अधिकार देते हैं तो वो आपके प्रति ज़्यादा काम करता है। और राजा राज ने अपनी जब, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन की बात करूँ, चाहे रीजन लोकल अथॉरिटीज़ को भी ऑटोनॉमी दी, अपनी सेना को भी अथॉरिटी दी, तो उससे काफ़ी काम उनका हुआ और उनके लिए लोग जो हैं वो थोड़ा डेडिकेटेडली ज़्यादा काम करते थे। ये चीज़ें होती हैं। उसके बाद राजा राज के जो अभिलेख कन्याकुमारी तक मिलते हैं 990 के आसपास से समय से, और वहाँ से पता चलता है कि उन्होंने सबसे पहले केरला को सब्जुगेट किया, केरला वाला जो हिस्सा है उसको कंट्रोल में लिया, चेरों के पास था मेनली, और सेनोर इंस्क्रिप्शन और इन क्षेत्रों में कई इंस्क्रिप्शंस मिले हैं जिसमें पता चलता है कि पांड्यों की जो कैपिटल थी मदुराई, वहाँ पे कुछ इंस्क्रिप्शन मिलते हैं जिसमें पता चलता है कि उन्होंने पांड्यों कैपिटल, पांड्यों की कैपिटल मदुराई को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया था, और कोलूम को जीत लिया था, मोशिका को जीत लिया था, चेरा पेरुमाल को जीत लिया था। और जब इन्होंने पांड्यों को हराया तो उसके बाद इन्होंने टाइटल लिया था पांड्या कुलाशानी। कुलाशानी इसका मतलब होता है thunderbolt to the race of the Pandyas. पांड्यों के लिए एक थंडरबोल्ट की तरह हैं, एक वज्र की तरह हैं। पांड्य जो डायनेस्टी के लोग हैं वो इनसे पंगा ना लें तो उनके लिए बेहतर होगा, इस तरीके का टाइटल इन्होंने लिया। और राजा राज मंडलम इन्होंने आगे चल के जो है जगह को नाम दे दिया था। और उसी के बाद इन्होंने जब सब्जुगेट कर लिया पांड्यों को भी, चेरों को भी, और चोला डायनेस्टी तो इनके पास थी ही, तो Mummudi Chola का इन्होंने टाइटल जो है लिया, जिसका मतलब होता है थ्री क्राउन या किंग ऑफ थ्री किंगडम, ये मतलब इसका होता है। और वो तीनों किंगडम कौन से थे? चेरा, चोला, पांड्या, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। इन तीनों के ऊपर इन्होंने रूल किया। फिर इन्होंने Sri Lanka की तरफ अभियान किया। Sri Lanka के तरफ अभियान किया, इसका भी रिकॉर्ड मिलता है इला मंडलम में, जो चोला के रिकॉर्ड्स हैं नौ सौ तिरानवे में इन्होंने जब अटैक किया था उस समय Sri Lanka के किंग हुआ करते थे महिंद्रा, महिंद्रा फाइव अनुराधापुरम के, महिंद्रा फाइव ऑफ अनुराधापुरम। इन्होंने जाके चोला आर्मी ने जाके अनुराधापुरम को सैक किया और Sri Lanka का नॉर्दर्न हाफ जो हिस्सा है उसको पूरी तरह से कैप्चर कर लिया। वहां पे जाके जो जगह थी पोलोनुरवा, उसका नाम जो है जनंत था मंगलम कर दिया, जो कि राजा राज के टाइटल से जुड़ता था। तो इस तरह से इन्होंने Sri Lanka को भी कॉन्क्वेस्ट किया और आगे चल के इनके अभियानों को इनके बेटे राजा राजेंद्र फर्स्ट ने भी कंप्लीट किया और पूरी तरह से Sri Lanka को अपने कंट्रोल में ले लिया। और chola dynasty ने Sri Lanka को तकरीबन 1070 तक कंट्रोल किया है। उसके बाद विजय बाहु फर्स्ट जो है उन्होंने chola dynasty को हराया और उसके बाद Sri Lanka जो है इनके हाथ से निकला। राज राजेश्वर जो है टेम्पल उसी टाइम इन्होंने बनवाया था जब Sri Lanka का अभियान कर रहा था, Sri Lanka को जीत लिया था। उसके बाद राज राजेश्वर या बृहदीश्वर मंदिर जो है वो तंजोर में इन्होंने बनवाया था, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ तक पूरा किंगडम इनके कंट्रोल में आ गया था, एक बार पूरी Sri Lanka कंट्रोल में आ गई थी। ये तो पूरा Sri Lanka तो राजेश राजेंद्र जी के कंट्रोल में आया था, rajendra chola जो हुए थे, राजेंद्र फर्स्ट चोला, उनके कंट्रोल में आया। लेकिन इनका इन्फ्लुएंस देखिए कहाँ तक इनकी नेवी जाके आती थी और कहाँ तक इनका इन्फ्लुएंस था, बहुत बड़ा इनका इन्फ्लुएंस था। और ट्रेड रूट टेरिटरी थी इनकी, चाइना तक ट्रेड करते थे। तो काफ़ी बड़ा किंगडम और काफ़ी बड़ा ट्रेड रूट ये उस समय फॉलो करते थे। तो इस तरह से चीज़ें होती थी। उसके बाद चालुक्यों के साथ इनका कॉन्फ्लिक्ट हुआ। चालुक्य यहाँ पे जो करते थे, देखो चालुक्यों का इतिहास मैंने बताया है, वदामी, वेस्टर्न चालुक्य, ये अलग अलग क्षेत्रों में रूल करते थे ना, तो उनके साथ इनका कंट्रोल कॉन्फ्लिक्ट हुआ। सबसे पहले नौ सौ अट्ठानवे में तकरीबन जो है इन्होंने आज के समय कर्नाटका वाला जो हिस्सा है उसको कंट्रोल में ले लिया था। गंगा पहाड़ी, नोलम नोलम बाड़ी, ये सब जो क्षेत्र हैं, कई बार मैं नाम सही से प्रोनाउंस नहीं कर पाता हूँ, मेरी दक्षिण भारतीय भाषाएं इतनी अच्छी नहीं है, बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, मुझे आती नहीं है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा आपसे पहले ही। उसके बाद इन्होंने नोलाम्बाज जो थे उनको अपने कंट्रोल में लिया और नोलाम्बाज जो है वो इस क्षेत्र को कंट्रोल कर रहे थे जिन क्षेत्रों को इन्होंने कंट्रोल में लिया था। और ये फ्यूडल लॉर्ड्स थे, यहाँ के सामंत थे जो कि राष्ट्रकूटों के अधीन काम करते थे। तो राष्ट्रकूटों के सामंतों को जब हराएगा chola dynasty तो उसके बाद राष्ट्रकूटों के साथ भी इनके संबंध खराब होंगे, राष्ट्रकूटों के साथ भी लड़ाइयाँ होंगी। लेकिन उसके बाद चालुक्य जो हैं, वेस्टर्न चालुक्य, वो थोड़े मजबूत हो गए, राष्ट्रकूटों को उन्होंने हरा दिया, स्वतंत्र हो गए और उसके बाद उनकी जो लड़ाइयाँ हैं वो सीधी चोलाज के साथ हो गई, राष्ट्रकूट थोड़ा दूर हो गए। तो इस क्षेत्र को जब उन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया वेस्टर्न चालुक्योज ने, तो कौन चोलाज के साथ उनके कॉन्फ्लिक्ट होने शुरू कर दिए हो गए। शुरुआत में कुछ क्षेत्रों को चालुक्यों को हरा के chola dynasty ने राजा राम के टाइम ही, राजा राज के समय ही जीत लिया गया। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे के है चालुक्य जो है वो ताकतवर हो गए और सोमेश्वर फर्स्ट जब राजा बनते हैं ग्यारहवीं शताब्दी में, उन्होंने चोलों को हरा के और बैटल ऑफ कुडल सांगामा में एक लड़ाई में हराने के बाद और चालुक्यों का जो है विस्तार जो है, चालुक्यों का जो दबदबा है उसको कायम किया और चोलों का जो विस्तार है उसको रोक दिया। चोलों का एक्सपांशन फिर चालुक्यों टेरिटरी की तरफ होना बंद हो गया था। ये चीज़ बाद में हुई। अब एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, Rajaraja फर्स्ट जो कि अपने एडमिनिस्ट्रेशन स्किल्स के लिए माने जाते हैं और बहुत ही कमाल के पॉलिटिकल जीनियस के तौर पे उनकी पहचान होती है, जिस तरह से उन्होंने अपने साम्राज्य का एडमिनिस्ट्रेशन किया। और उन्होंने चोरा टेरिटरी को सबसे पहले तो क्या किया कि अलग अलग क्षेत्रों में डिस्ट्रीब्यूट किया अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में बांटा। इससे पहले क्या होता था कि चोला टेरिटरी जो है वो मेनली रूल किया जाती थी हेरिडेटरिकली लॉर्ड्स के द्वारा, जो कि राजशाही फैमिली से बिलोंग करते थे, कहीं ना कहीं से जो प्रिंस हुआ करते थे वो रूल करते थे अलग अलग क्षेत्रों को, उन्हीं का कंट्रोल हुआ करता था। लेकिन इन्होंने क्या किया कि क्योंकि राजघराने के लोग जो हैं वो रूल तो कर लेते हैं, लेकिन वो प्रॉपर तरीके से एफिशिएंट रोल नहीं करते हैं, इसीलिए इन्होंने क्या किया कि लैंड सर्वे करवाए, असेसमेंट करवाए और चीज़ों को थोड़ा बदला और इनका जो काम है उन उनको ऊपर ज़रूर रखा, लॉयल लॉर्ड्स वगैरह को रखा, लेकिन एक तरह से एक ब्यूरोक्रेसी भी बनाई और साम्राज्य को रीऑर्गेनाइज किया ताकि इस तरह से चल पाए चीज़ें, थोड़ा एफिशिएंट वे में काम कर पाएँ। और रीऑर्गेनाइज करके एम्पायर को वलांडाजूज में छोटे छोटे यूनिट्स में बांट दिया। और उसके बाद ये सिस्टम जो है वो चलता रहा, राजा राम फर्स्ट से लेकर विक्रम चोला 1133 तक ये चीज़ चलती रही। और हेरिडेटरिकली जो सिस्टम चलता आ रहा था उसको धीरे धीरे करके उन्होंने हटा दिया और ऑफिशियल्स को वहाँ पे नियुक्त कर दिया ताकि वो ऑफिशियल्स जो हैं वो ढंग से बेहतर तरीके से काम करें। और जो ये नोबल्स हैं, जो ये फ्यूडल लॉर्ड्स हैं जो कि शाही परिवार से आते हैं, उनके हाथ से जब कंट्रोल चलेगा तो राजा के हाथ में पावर ज़्यादा रहेगी और सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन ज़्यादा हो पाएगा। वो चीज़ भी राजा राज के समय पे ही होनी शुरू हो गई थी। उसके बाद इन्होंने राज्यों को, राज्य को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटा, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का चीज़ें करी ताकि जो लोकल गवर्नमेंट है वो अपने आप को चला पाए। विलेज असेंबलीज बनाई, पब्लिक बॉडीज बनाई और उनको अकाउंटेबल भी बनाया कुछ चीज़ों के लिए, उनको ऑटोनॉमी भी दी। तो इस तरह से चीज़ें हुई ताकि उनका जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी पावरफुल हो सके। उसके अलावा इन्होंने अपने ट्रेड को प्रमोट करने के लिए चोला मिशन भेजा था चाइना में। इनकी जो बहन थी कुंडावाली, कुंडावाई, वो इनको सपोर्ट करती थी, इनके एडमिनिस्ट्रेशन में इनकी मदद करती थी, मैनेजमेंट ऑफ टेम्पल्स और जो भी डिसीजंस हो, लेने होते थे उसमें उनकी मदद करती थी। तो इस तरह से चीज़ें इनके समय पे चलती आ रही थी। आर्ट एंड आर्किटेक्चर में इनका काफ़ी कंट्रीब्यूशन है। जैसे कि मैंने कहा बृहदेश्वर मंदिर इन्होंने बनाया था, जिसको बिग टेम्पल और राज राजेश्वर टेम्पल कहा जाता है, ये तंजूर में है और ये यूनेस्को हेरिटेज साइट भी है। भारत का सबसे खूबसूरत मंदिरों में से है ये, द्रविडियन आर्किटेक्चर स्टाइल में बना हुआ मंदिर है। और ये जो पीरियड था इसको golden age of Chola art माना जाता है, जिस समय जो रूल किया था राजा राज चोला ने काफ़ी काम किया है और ये इनकी स्टैंड आउट लिगेसी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत कमाल के इन्होंने मंदिर बनवाए, ना केवल ब्रजेश बृहदेश्वर मंदिर बल्कि और भी मंदिर बनाए, जैसे कि अरावेश्वरा टेम्पल है दस रूम में, जिस जो कि एक और यूनेस्को हेरिटेज साइट है। गंगा कोंडा चोलापुरम टेम्पल है, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण मंदिर है। तो ये इस तरीके के मंदिर इन्होंने बनवाए। साथ ही इन्होंने और भी जो आर्टिस्टिक एक्सप्रेशंस हैं उनको भी सपोर्ट किया, चाहे म्यूजिक हो, डांस हो, लिटरेचर हो, इनको भी इन्होंने सपोर्ट किया। साथ ही इन्होंने कई सारी एजुकेशन फील्ड में भी काम किया, स्कूल और यूनिवर्सिटीज़ बनाई, जैसे राजराज चोला यूनिवर्सिटी इन्होंने बनवाई ताकि स्कूलों बच्चे जो हैं उनको एजुकेशन मिले। स्कॉलरशिप प्रमोट करी, लर्निंग के लिए इन्होंने स्कॉलरशिप वगैरह के प्रोग्राम भी चलाए। तो काफ़ी काम किया इन्होंने इस फील्ड में भी, आर्ट, आर्किटेक्चर और लिटरेचर के फील्ड में भी काम किया। रिलीजियस पॉलिसी की बात करें तो Rajaraja जो है वो शैविज्म के उपासक थे, भगवान शिव के उपासक थे, शिव भक्ति करते थे, शैविज्म सेक्ट ही कहते हैं, आपको पता ही है। और लेकिन साथ साथ में इन्होंने विष्णु के टेम्पल भी बनवाए हैं, भगवान विष्णु को भी मानते थे। हालांकि दक्षिण भारत में उस समय कई जगह कॉन्फ्लिक्ट होते थे, शिव और विष्णु भगवान के उपासकों के बीच में कुछ कॉन्फ्लिक्ट होते रहते थे, अपने आप को सुपीरियर बताने की कोशिश होती थी, लेकिन वो तो है तो एक ही, कोई ज़्यादा डिफरेंस होता नहीं है। तो शैविज्म और विष्णु वैष्णविज्म में रहता था, लेकिन इनके मन में इस चीज़ को लेकर कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं था, ये टॉलरेंट थे सभी के प्रति। और इन्होंने अपने आप को एक टाइटल दिया था, ही कॉल्ड हिमसेल्फ शिवापादा शेखरा, जिसका मतलब होता है कि भगवान शिव के चरणों में जिसका स्थान हो उस व्यक्ति को क्या कहा जाता है, शिवपादा शेखरा, और वो अपने आप को ये कहते थे। इसके अलावा इनका जो रिलीजियस टॉलरेंस है, पॉलिसी है, उसको इस तरह से भी देखा जा सकता है कि चूड़ामणि विहार जो कि एक बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री है, आप दक्षिण भारत में जाएंगे आपको मिल जाएगी नागापट्टिनम के पास। तो ये जो है ये एक इनके अंडर काम करने वाले किंग थे, शैलेंद्र किंग, श्री श्री मारा के किंग थे ये। इन्होंने एक मोनेस्ट्री बनवाई थी और इस मोनेस्ट्री की इजाज़त और इसको पैट्रनेज दिया था Rajaraja ने, फर्स्ट ने। और इन्होंने इवन एक गांव का पूरा जो रिवेन्यू है वो भी डेडिकेटली दे दिया था कि इस मोनेस्ट्री को चलाने के लिए ये पैसा जो है मैं आपको दे रहा हूँ और ये विहार जो है चूड़ामणि विहार जो है वो चलता रहे इसी के नाम पे, तो हमें कोई इशू नहीं है। एक गांव का पूरा रेवेन्यू आप रख लीजिए, जो भी टैक्स कलेक्ट होता है उससे आप इस बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री को रेगुलेट करिए, चलाइए। तो उस तरह से इनकी रिलीजियस पॉलिसी में आप देखते हैं कि शैविज्म के उपासक थे, लेकिन वैष्णविज्म के लिए भी उदार थे, बुद्धिज्म के लिए भी उदार थे, तो रिलीजियस पॉलिसी जो है वो टॉलरेंट थी। उसके अलावा पर्सनल लाइफ और डेथ की बात करते हैं तो इन्होंने कई रानियों से शादी करी, कई वुमेन से शादी करी, जिसमें कईयों के नाम है वनावन, मदे की अका, ये देखिए कई सारे नाम हैं, मैं इनके नाम ढंग से प्रोनाउंस भी नहीं कर पाऊंगा और इतने नाम लेना कोई मतलब भी नहीं है। इनके जो हैं तीन बेटियां थी, दो बेटे थे rajendra chola और आर्यन राजा राजन। rajendra chola बाद में इनके सक्सेसर भी बनते हैं। Rajaraja जो हैं वो 1014 में उनकी डेथ हो जाती है और उनके बाद जो मक्का जो तमिल मंथ है उसमें इनकी डेथ होती है 1014 में, और उसके बाद rajendra chola फर्स्ट जो है वो शासक बनते हैं। इनकी बायोग्राफी हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। होपफुली चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी राजेंद्र Rajaraja chola के बारे में। और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए। साथ ही Success Plus Academy के एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, यहाँ पे भी आप मुझे चैट सेक्शन के माध्यम से बात कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं। इन वीडियोस की पीडीएफ यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, इनसे रिलेटेड और वीडियोस लेक्चर्स यहाँ से देख सकते हैं। और साथ ही आप Success Plus Academy के जो प्रीमियम कोर्सेज हैं उनको परचेस कर सकते हैं बहुत अप्रोप्रिएट प्राइस में, जहाँ पे आपको इन वीडियोज़ के साथ साथ इनके नोट्स और इनसे रिलेटेड टेस्ट भी मिलेंगे, ताकि आप अपनी तैयारी का आकलन कर सकें कि आप कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के लिए कितना तैयार हैं। सो, जुड़े रहिएगा Success Plus Academy के सभी प्लेटफॉर्म्स के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।